खंडवा में देर रात दो समुदाय के लोगों में पथराव हो गया। शहर के कंजर मोहल्ले में कुछ लोग आतिशबाजी कर रहे थे, जिसे लेकर दूसरे पक्ष के लोगों ने मना किया। इसे लेकर दोनों समुदाय के बीच विवाद हो गया। सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुँची और रात 10 बजे मामला शांत करवा दिया। लेकिन इसके कुछ देर बाद एक समुदाय के लोग भीड़ के रूप में भगत सिंह चौक पर जमा हो गए। यहाँ हिंदू संगठन के नेता के मैरिज रिसेप्शन में पथराव कर दिया गया। दो बाइक फूंक दी गई और पाँच कारें और एक ऑटो में तोड़फोड़ की गई। दोनों ओर से चल रहे पत्थरों से कई लोगों के घायल होने की खबर है। पुलिस के पास खड़े होकर भी कुछ लोग पत्थर चलाते दिखे। पुलिस ने आँसू गैस के गोले दाग कर हालात संभाले। देर रात दो बजे शहर में शांति की स्थिति बन सकी। एसपी विवेक सिंह ने खुद मोर्चा संभाला। हालात पर काबू पाने के बाद संवेदनशील इलाकों में पुलिस फोर्स तैनात किया गया है। जिले के सभी थानों से पुलिस बल खंडवा के लिए बुलाया गया है। TIME8MADHYAPRADESH के लिए खंडवा से शेख रेहान की रिपोर्ट। खंडवा में देर रात दो समुदाय के लोगों में पथराव हो गया। शहर के कंजर मोहल्ले में कुछ लोग आतिशबाजी कर रहे थे, जिसे लेकर दूसरे पक्ष के लोगों ने मना किया। इसे लेकर दोनों समुदाय के बीच विवाद हो गया। सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुँची और रात 10 बजे मामला शांत करवा दिया। लेकिन इसके कुछ देर बाद एक समुदाय के लोग भीड़ के रूप में भगत सिंह चौक पर जमा हो गए। यहाँ हिंदू संगठन के नेता के मैरिज रिसेप्शन में पथराव कर दिया गया। दो बाइक फूंक दी गई और पाँच कारें और एक ऑटो में तोड़फोड़ की गई। दोनों ओर से चल रहे पत्थरों से कई लोगों के घायल होने की खबर है। पुलिस के पास खड़े होकर भी कुछ लोग पत्थर चलाते दिखे। पुलिस ने आँसू गैस के गोले दाग कर हालात संभाले। देर रात दो बजे शहर में शांति की स्थिति बन सकी। एसपी विवेक सिंह ने खुद मोर्चा संभाला। हालात पर काबू पाने के बाद संवेदनशील इलाकों में पुलिस फोर्स तैनात किया गया है। जिले के सभी थानों से पुलिस बल खंडवा के लिए बुलाया गया है। TIME8MADHYAPRADESH के लिए खंडवा से शेख रेहान की रिपोर्ट। खंडवा में देर रात दो समुदाय के लोगों में पथराव हो गया। शहर के कंजर मोहल्ले में कुछ लोग आतिशबाजी कर रहे थे, जिसे लेकर दूसरे पक्ष के लोगों ने मना किया। इसे लेकर दोनों समुदाय के बीच विवाद हो गया। सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुँची और रात 10 बजे मामला शांत करवा दिया। लेकिन इसके कुछ देर बाद एक समुदाय के लोग भीड़ के रूप में भगत सिंह चौक पर जमा हो गए। यहाँ हिंदू संगठन के नेता के मैरिज रिसेप्शन में पथराव कर दिया गया। दो बाइक फूंक दी गई और पाँच कारें और एक ऑटो में तोड़फोड़ की गई। दोनों ओर से चल रहे पत्थरों से कई लोगों के घायल होने की खबर है। पुलिस के पास खड़े होकर भी कुछ लोग पत्थर चलाते दिखे। पुलिस ने आँसू गैस के गोले दाग कर हालात संभाले। देर रात दो बजे शहर में शांति की स्थिति बन सकी। एसपी विवेक सिंह ने खुद मोर्चा संभाला। हालात पर काबू पाने के बाद संवेदनशील इलाकों में पुलिस फोर्स तैनात किया गया है। जिले के सभी थानों से पुलिस बल खंडवा के लिए बुलाया गया है। TIME8MADHYAPRADESH के लिए खंडवा से शेख रेहान की रिपोर्ट।
खंडवा में देर रात दो समुदाय के लोगों में पथराव हो गया। शहर के कंजर मोहल्ले में कुछ लोग आतिशबाजी कर रहे थे, जिसे लेकर दूसरे पक्ष के लोगों ने मना किया। इसे लेकर दोनों समुदाय के बीच विवाद हो गया। सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुँची और रात 10 बजे मामला शांत करवा दिया। लेकिन इसके कुछ देर बाद एक समुदाय के लोग भीड़ के रूप में भगत सिंह चौक पर जमा हो गए। यहाँ हिंदू संगठन के नेता के मैरिज रिसेप्शन में पथराव कर दिया गया। दो बाइक फूंक दी गई और पाँच कारें और एक ऑटो में तोड़फोड़ की गई। दोनों ओर से चल रहे पत्थरों से कई लोगों के घायल होने की खबर है। पुलिस के पास खड़े होकर भी कुछ लोग पत्थर चलाते दिखे। पुलिस ने आँसू गैस के गोले दाग कर हालात संभाले। देर रात दो बजे शहर में शांति की स्थिति बन सकी। एसपी विवेक सिंह ने खुद मोर्चा संभाला। हालात पर काबू पाने के बाद संवेदनशील इलाकों में पुलिस फोर्स तैनात किया गया है। जिले के सभी थानों से पुलिस बल खंडवा के लिए बुलाया गया है। TIME8MADHYAPRADESH के लिए खंडवा से शेख रेहान की रिपोर्ट।